जा रहा है आप सब की सहमती हो तो आप सब लोग ओंकार का घोश करके मुझे सहमती दे अपना उस्पुआस पूर्ण कर रहे हैं माननी प्रधान मुंत्र जी ग्यारा दिवसी उपुआस को वो पूर्ण कर रहे हैं मैं श्री राम जनम्भु वी तीर्थ छेत्र के अध्यक्ष पूज्य महंत्र निर्त्यकपालदाजी महाराज मनिराम छावनी अयुद्ध्य के श्री महंत्र के चर्णों में निवेदन करता हूँ आशीर वचन के लिए प्रिए प्रिए आशीर विए प्रिए प्रिए बड़े सो भाग की बाते भगवान राम की पावन जनुमी पर भगवान का महुच्व हो रहा है इससे बढ़कर के और क्या बात हो सकती है पर सम्में भगवान की लिला ऐसे है इसका वर्णा नहीं किया जा सकता है इसलिए हम सभी नों भगवान राम की पावन जनुमी पर रिए से अपना आशने अपनी सद्दा समर्पित करता हूँ मानने ये मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी महराज रामाय राम भद्राय राम चंद्राय वेद से रगु नाथाय नाथाय सीताय पतिय नमह स्री राम लला भगवान के भारत माता के भारत माता के सर्यू माता के जै जै सीता राम राम चंद्राय के आज के स्कारिक्रम के मुख्यतिते दुनिया के सबसे लोक्प्रिय राजनेता भारत के मान्य प्रधान मंत्री आदणिया स्री नरेंद्र मोदेजे रास्तिय स्यम सिवक संके मान्य सरसंग चालक सरदे डॉक्टर मोहन भागवजे प्रदेश की मान्य राज्यपाल सिमती आनंदी वेन पटेल जी सिराम जन्भोमी तीर्थ छेत्र न्यास के अध्यक्स पूजय महन्त निर्थ कोपाल दास जी सिराम जन्भोमी तीर्थ छेत्र न्यास के कोशा ध्यक्स पूजय स्वामी गोविंद देवग्री जी महा सचिव समानेशी चंपत राय जी देश के कोने कोने से यहां पर पधारे पूज्य संत जन अपने अपने छेत्र के नेत्रुत देने वाले सभी उपस्तित महानुभाव रामत सो के इस पावन पर्व के उसर पर आधनिय प्रधानमंत्री जी का मैं आप सब की ओर से हिर्दै से स्वागत करता हूँ और इनन्दन करता हूँ इस उसर पर पधारे राश्तिय स्यम सिवक संग के सरसंग चालग आधनिय डॉक्टर मोहन भागवत जी का अन्य समागत अतितियों और महानुभावों का मैं हिर्दै से स्वागत करता हूँ अविनन्दन करता हूँ प्रवुरामलला के भव्य दिव्य और नभ्य धामे बजार बिराजने की आप सभी को कोटी कोटी बधाई पांच सो वर्सों के लंबे अंतराल के उपरांग आज के इस चर्चिर प्रतिक्षित मौके पर अंतर मन में भावने कुछ ऐसी है क्यों ये ब्यक्त करने के लिए सब्द नहीं मिल लाए है मन भावुक है भाविवोर है भाविवल है निश्चित रूप से आप सब भी ऐसा मैसूस कर रहे होंगे आज सेतियासिक और त्यंत पावन अस्वर पर भारत का हर नगर हर ग्राम अयोध्याधाम है हर मार्ग सिर्राम जनभूमी की ओर आ रहा है हर मन में राम नाम है हर आँख हर सोर संतोस के आशू से भीगा है हर जिवा राम राम जप रही है रोम रोम में राम रमे है पुडा राष्ट राम में है ऐसा लगता है हम त्रेता युग में आ गए हैं आज रगु नंदन राघो राम लला हमारी हिर्दे के भावों से भरे संकल्प सुरूप सिंगासन पर विराज रहे हैं आज हर राम भक्त के हिर्दे में प्रसनता है गर्व है और संतोज के भाव है आखिर भारत को इसी दिन की तो प्रतिक्सा थी भाव विभोर कर देने वाली इस दिन की प्रतिक्सा में लगभग पांच सताब्दी बतीत हो गई दर्जनो पीडिया अधूरी कामला लिए इस धराधाम से साकेट धाम में लीन हो गई किन्तो प्रतिक्सा और संघर्ष का करम सतत जारी रहा सिराम जन्भू में संभूत्व विश्व में पहला ऐसा अनुठा प्रकंडर होगा जिसमें किसी राष्ट के बहुत संक्यक समाज ने अपने ही देश में अपने अराध्य की जनमस्तली पर मंदिर निर्मान के ले इतने वर्सों तक और इतने अस्तरों पर लड़ाई लड़ी हो संतों, सन्यासियों, पुजारियों, नागाओं, निहंगों, बुद्धी जीवियों, राजनेताओं, जन्जातियों, सहीद समाज के हर वर्गने जाति पाति, विचार दर्सन, उपासना पद्दतिसे उपर उठकर के राम काज के लिए स्वयम को सर्ग किया अंततह वासुप आउसर आ ही गया, जब कोटी कोटी, आस्तावानों के त्याग और तब को पूर्टा प्राप्त हो रही है आज आत्मा परहुलित है, इस बात से, कि मंदिर वही बना है, जहां बनाने का संकल्प लिया था संकल्प और साधना की सिद्धि के ले, हमारी प्रतिक्सा की इस समाप्ति के ले और संकल्प की पूर्टा के ले, आधनिये प्रधान मंत्री से नरेंद्र मोधी जी का हिर्दै से आभार और अभिनंदन माने प्रधान मंत्री जी, 2014 मैं आपके आगमन के साथ ही भारतिय जन्मानस कह उठा था कि मोरे जिय भरोस दिड़ सोई, मिलही राम सगुन सुब होई, अभी गर्वग्रे में बैदिक विधी स्विधान से राम लला के बाल विग्रह के प्राण प्रतिष्टा को हम सब साक्सी बने हैं और लौकिक छवी है, हमारे प्रभु की बिल्कुल वेसे ही, जैसे तुलसी दाजजी ने कहा कि नवकंज लोचन, कंज मुख, कर कंज पद कंजारुनम धन्य है वसिल्पी, जिसने हमारे मन में बसे राम की स्चवी को मूर्त रूप प्रदान किया है विचारों और भावनाओं की बिहलता के बीच मुझे पूज संतों और अपनी गुरु परंपरा का कुर्णे स्मरण हो रहा है आज उनकी आत्मा को असीम संतों सरानंद के अन्भूति हो रही होगी जिन परंपराओं की पीडियां सिराम जन्भू मुक्तिक गिर्ख में अपनी आहुति दे चुकी है उनकी पावन इस मिर्थियों को मैं यहां पर कोटी कोटी नमन करता हूँ सिराम जन्भू में महायक जनकेवल सनातनास्ता और विश्वास की परिक्सा का काल रहा बलकि संपूर्ण भारत को एकात्मता के सूत्र में बांधने के लिए रास्ट की सामिक चेतना जाग्रण के धे में भी सफल सिद्धू हुआ है सदियों के बाद भारत में हो रहे इस चिर्प्रतिक्सित नौबिवान को देख अयोध्या समेब पूरा भारत का वर्तमान आनंदित हो उठा है भाग्यवान है हमारी पीड़ी जो इस राम काज के साक्सी बन रहे है और उससे भी बड़भागी हैं वो जिनोंने सर्वस्व इस राम काज के लिए समर्पित किया है और करते चले जा रहे हैं जिस अयोध्या को आउनी की अमरावती और धर्ती का वेकुंड कहा गया वो सदियों तक अब सिप्त थी उपेक्सित रही सुन्योजित क्रिस्कार जेलती रही अपने ही भूमी पर सनातनास्ता पदलित होती रही चोटिल होती रही किंतुराम का जीवन हमें सैयम की सिक्सा देता है और भारती समाज ने सैयम बनाई रखा लेकिन हर एक दिन के साथ ही हमारा संकल्प और भी दिड़ होता गया और आज देखिए पुरी दुनिया अयोध्या के वैभाव को निभार रही है हर कोई अयोध्या आने कौतुर है आज अयोध्या में त्रेता युगीन वैभा उतर आया है दिख रहा है यह धर्मनगरी विश्व की सांस्कृतिक राजधानी के रूप में प्रतिष्ठित हो रही है पुरा विश्व दिब्ब्य और भब्य योध्या का साकसात कार कर रहा है आज जिस सुन्योची त्यम्ती ब्रकति से योध्या पुरी का विकास हो रहा है वा पुर्धान मंत्री जी के दिड़ संकल्प इच्छा सक्ते और दूर दरिस्ता के बिना संभव नहीं था कुछ और से पहले कल्पना से परे था कि अयोध्या में एरपोर्ट होगा यहां के नगर के भीतर चार लेन की सड़के होंगी सर्यूजी में कुरूच चलेंगे अयोध्या की खोई गर्मा वापस आएगी लेकिन मित्रों डवल इंजन की सरकार के प्रियास से आज आप सब के सहोग से सब साकार हुआ है सांस्कृतिक अयोध्या आयुस्मान अयोध्या स्वच्छ अयोध्या सक्सम अयोध्या सुरम्य अयोध्या सुगम्य अयोध्या दिव्य अयोध्या और भव्य अयोध्या की रूपे कुंडधार के लिए हजारों करोड रुपे वर्तमान में यहाँ पर भौतिक विकास के लिए लग रहे हैं राम जी की पेड़ी नया घाड, गुप्तार घाड, ब्रम्म कुंड, भरत कुंड, सूरज कुंड, विभिन्न कुंडों के काया कल्प, संग्रक्षन, संचालन, रखरखाओं के कार्य हो रहे है रामेण परंपरा की कल्चर मैपिंग कराई जा रही है राम बंगमन पत पर रामेण वीथिका का निर्मान हो रहा है नई अयोध्या में पुरातन संस्कृति और सब्वेता को संगख्षन तो होई रहा है भुष्यकी जरुपतों को देखते हुए आधनिक पैमाने के अनसार सभी नगरिये सुपधाएं भी विक्सित हो रही है इस मोक्सदाइनी नगरि को आधनिये प्रधान मंत्री जी के पेणा से अब सॉलर सीटी के रूप में भी विक्सित किया जा रहा है पुरी अयोत्ध्या में विष्व के सनातन आस्तावानों संतों, प्रयटकों, सोधार्तियों जिग्यास्यों के प्रमुक केंद्र के रूप में इसे बनाने की और से अक्रसर किया जा रहा है ये एक नगर या तीर्थवर का विकास नहीं है यो उस विश्वास की विजय है जिसे सत्यमेव जैते की रुप में भारत के राजचिंड मैंगिकार किया गया है ये लोक आस्ता और जन विश्वास का विजय है भारत के गौरव की पुनरप्रतिष्टा है योध्या का दिव्वदि पॉत्षो। नए भारत की सांस्कृतिक पहचान बन रहा है। और स्रीराम लिला की प्रान परतिष्था का समारों भारत की सांस्कृतिक अंतरात्मा को सम्रस की एक अभिव्यक्ति सिद्ध कर रहा है। सिर्राम जन्वोई मंदिर की अस्थापना भारत के सांस्कृतिक पुनर जागनन का अध्यात्मिक अनुष्थान है यह राष्ट मंदिर है निसंदे सिर्राम लिला विग्रह की प्रांट प्रतिश्था राष्टि ये गौरव का एक एथ्यासिक अउसर है निश्चिंत रहिए पर वो राम की किर्पा से अब कोई अयोध्या की परिकर्मा कोई बाधा नहीं बन पाएगा अयोध्या की गलियों में अब गोलियों की गड़गडा हट नहीं होगी करफ्यू नहीं लगेगा अब इतो यहां दिपोट्सो रामोट्सो और यहां की गलियों में सिर्राम नाम स संकिर्टन से यहां की गलियां गोंजाए मान होंगी क्योंकि अवद पुरी का मैं राम लिला का बिराजना राम राज्य की स्थापना की उद्गोशना भी है राम राज्य बैठे तिर लोका हरसित भये गये सब सोका राम राज्य